दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Bihar deled Entrance Exam 2022 के एक्सपेक्टेड कटअप के बारे में कि 2022 में एडमिशन के लिए कितने मार्क्स आपके होने चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप Bihar deled Entrance Exam 2022 की तैयारी के लिए अच्छी पुस्तक खोज रहे हैं तो दोस्तों मार्केट में आपको चक्षु पब्लिकेशन की पुस्तक से अच्छी पुस्तक आपको नहीं मिलने वाली है, क्योंकि यह पुस्तक पूरी तरह से सिलेबस के ऊपर आधारित है और इसमें हर एक टॉपिक को बहुत ही आसान भाषा में समझाया गया है, जिससे आप बहुत ही आसानी तरीके से इसको समझ सकते हैं। और दोस्तों, यह बुक्स आपके मार्केट में भी अवेलेबल है, आप डायरेक्ट ऑफलाइन भी अपने मार्केट से ले सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो Amazon या FLIPKART से आपको यह मिल जाएगा। वीडियो के DESCRIPTION में आपको Amazon और FLIPKART का लिंक भी मिल जाएगा और साथ ही वहाँ पर आपको नंबर भी दिख जाएगा। अगर कोई समस्या होती है तो आप उस नंबर पर बात कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज ही सफलता के लिए पढ़िए चक्षु पब्लिकेशन का यह गाइड और आज ही आप Amazon या FLIPKART से इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें Bihar deled Entrance Exam 2022 के एक्सपेक्टेड कटअप के बारे में, तो उसके पहले आपको यह जानना बहुत ही ज़रूरी है कि डीएलएड में सीटें कितनी हैं और इसमें कितने स्टूडेंट आवेदन किए हैं। इस चीज़ को आपको समझना होगा, तभी आप इसके एक्सपेक्टेड कटअप को भी समझ सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अगर बात करते हैं हम लोग डीएलएड के बारे में, और यहाँ पे देखेंगे डीएलएड में कुल सीटों की संख्या तो तीस हज़ार सात सौ सीटें हैं एडमिशन के लिए दोस्तों, प्राइवेट और गवर्नमेंट मिला के, तो तीस हज़ार सात सौ यहाँ पर सीट है। और अब की बार जो आवेदन के लिए फॉर्म आए हैं स्टूडेंट का, फर्स्ट टाइम आपका एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है, तो एक लाख पचास हज़ार तक तो न्यूज आई थी, लेकिन उसके बाद न्यूज़ निकल के नहीं आई, तो करीब दो लाख के आसपास आपका फॉर्म जो है गिरा हुआ है। दो लाख आप मान सकते हैं यहाँ पे जो फॉर्म आपका गिरा हुआ है। और यहाँ पे सीटों की संख्या की बात करें तो वह तीस हज़ार सात सौ है। अगर इसकी तुलना हम अगर बीएड से करें तो बीएड में आपको पता है कि छत्तीस हज़ार आठ सौ सीटें हैं, ठीक है। और उसके लिए भी हर साल देखें तो कभी एक लाख, कभी सवा लाख, कभी डेढ़ लाख, और अब की बार तो दो लाख के करीब आपका फॉर्म गिरा हुआ है। और उसमें से क्या है ना कि एक लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस स्टूडेंट क्वालिफाई किया है वहाँ पे। तो वहाँ पे भी कटअप आपका जाता है, जिसमें देखते हैं कि पचास प्लस वाले भी होते हैं, उनका एडमिशन हो जाता है, ठीक है, पचास से ऊपर वाले का होता है, पचपन साठ का होता है। उसमें गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो नाइन्टी, नाइन्टी नंबर पे आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिला है पिछली बार भी। अब की बार उसके कटअप थोड़ा सा कम जाने वाले हैं, यानी कि एट्टी फाइव के समथिंग, या मान लीजिए आप नाइन्टी ही एवरेज मान लीजिए, तो आप समझ सकते हैं कि नाइन्टी यहाँ पे है, तो उसके रेशियो से हम चल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे केवल एक सौ बीस ही क्वेश्चन होता है और वहाँ पे केवल एक मार्क्स का होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो ये चीज़ आप समझ के चलिए कि तीस हज़ार सात सौ सीटें हैं, तो पाँच हज़ार यहाँ पे या छः हज़ार कहें तो छः हज़ार यहाँ पे बी एड से कम सीटें हैं। तो लगभग लगभग एडमिशन तो आप देख पाएंगे कि जैसे 55 या 60 नंबर होगा तो उनका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन आप एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, 60 अगर होगा तो आपका 3 नंबर का है, तो 7 का 180 यानी कि 200 प्लस भी आया आपका तो एडमिशन होगा। कैसे होगा उस पर हम लोग बात करेंगे। अभी आपका फॉर्म मान लीजिए यहाँ पे 2 लाख फॉर्म गिरा हुआ है, जब आपकी एग्जाम होगी तो उसमें भी देखिएगा कि बहुत सारे स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, तो जो क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे वे तो ऑटोमेटिक हट जाएंगे। जब हट जाएंगे तो वहाँ पर कम कम जो सीटें होगी वहीं वहीं पर तो आपका कंपटीशन होगा। अब इसमें अगर हम बात करें यहाँ पर तो देखेंगे कि 450 नंबर आपका टोटल यहाँ से आएगा, ठीक है, 150 क्वेश्चन आपका, और हर क्वेश्चन के लिए आपका 3 नंबर है। सबसे चीज़ें यहाँ पे देखने वाली है कि यहाँ पे आपकी निगेटिव मार्किंग है तो बहुतों का नंबर जो है कम होगा। मान लीजिए कि अगर किसी ने 50 क्वेश्चन सही कर लिया तो उसको 150 नंबर तो हो गया, और उसने 20 क्वेश्चन गलत कर लिया तो फिर उसका 20 नंबर कट गया, तो 150 में से 20 कट गया तो उसका 130 बचा। दोस्तों अभी तक एंट्रेंस एग्जाम हुए नहीं है डीएलएड के, इसलिए नहीं कहा जा सकता है कि कितनी कटऑफ जाएगी। लेकिन अगर बीएड से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपको एक्सपेक्टेड कटऑफ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर जनरल कास्ट से हो आप, अगर जनरल से हो या फिर ईडब्ल्यूएस से हो तो थोड़ा बहुत का डिफरेंट आपको दिखेगा। तो अगर 350 से लेकर 360 होगा, यहाँ पे माफ़ कीजिए 360 होगा, 350 से लेकर अगर 360 आपका आ रहा है, ठीक है, मतलब आएगा जब एग्जाम दीजिएगा तो आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए जा सकते हैं, वहाँ पर आपकी कटऑफ वहाँ पर निर्धारित होगी। और यहाँ पर देखिए करने का मतलब 80 से लेकर 85% कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे एक्सपेक्टेड है यानी 350 से लेके 350 कहने का मतलब आप समझ सकते हैं कि कितने क्वेश्चन आपको सही करने होंगे। लगभग आपको एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह या 120 के आसपास आपको क्वेश्चन सही करने होंगे 150 में, तो आपको यहाँ पे गवर्नमेंट के चांसेस है, जो गवर्नमेंट आपकी जो कॉलेज होगी वो आपको मिल सकता है। अब बात करें यहाँ पे ओबीसी ईबीसी की बात करें तो यहाँ से आपको 70 से लेकर 75% लाने होंगे, यानी 320 से लेकर 330 तक, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है 2 4 5 नंबर, ठीक है। अगर एस सी एस टी की बात करें तो आपको 270 से लेकर 280 के पास, यानी कि 60 से लेकर 65% आपको आने चाहिए, तो वहाँ पे आपका एडमिशन हो, होगा, ठीक है। अगर बात करें पीएच कैंडिडेट की तो जो पीएच कैंडिडेट यानी कि फिजिकल हैंडीकैप है उनको 230 से लेकर 250 यानी कि 55 से लेकर 60% नंबर लाने होंगे। अब एक चीज़ मैंने आपको बताया कि जो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन के लिए है तो वहाँ पे देखिए कम नंबर वालों का भी एडमिशन हो सकता है। और यहाँ पे हम बात करें कि 200 प्लस भी आपका नंबर है तो चांसेस आपके बनते हैं कि अगर कहीं सीटें खाली हो गई, वहाँ पर एडमिशन अगर कोई स्टूडेंट नहीं ले पा रहा है तो वहाँ पर उस स्थिति में आपकी एडमिशन होगी। इस चीज़ का खास करके ध्यान रखिएगा। तो 200, 220 प्लस, 230 प्लस अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो भी आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब कि अगर आप सत्तर क्वेश्चन भी सही कर पा रहे हैं, ठीक है, हाफ भी उसमें से जो आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन उसमें से हाफ भी अगर सत्तर भी आप ला रहे हैं सही तो भी आपका एडमिशन हो सकता है। इस चीज़ का आप खास करके ध्यान रखिएगा, इसके लिए टेंशन आपको लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। एक सौ नब्बे तो नहीं कह सकते, दो सौ प्लस आपका है तो उस समय आप ज़्यादा फील करेंगे, अच्छा फील करेंगे और आपका एडमिशन भी होगा। तो आगे एडमिशन की हर एक प्रोसेस आपको बताऊंगा। यहाँ पे मैंने आपके सामने एक्सपेक्टेड कटऑफ रखा है ताकि आप अपनी पढ़ाई को यहाँ पे और भी मतलब मजबूत बना सको। हम आपको क्लासेस दे रहे हैं प्रतिदिन शाम को आठ बजे हमारी क्लासेस चलती है डीएलएड के लिए, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
ठीक है, इसी चैनल पे। और दोस्तों शाम सात बजे आपका सीबीटी टेस्ट होता है, जो डेली टेस्ट होता है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपकी मार्क्स जो है इंप्रूव होगी और आपकी गलतियाँ कम होगी। जब गलतियाँ कम होगी यानी कि निगेटिव मार्किंग आपको यहाँ पे देखना है, तो निगेटिव मार्किंग के अगर आप पकड़ पा लेते हैं तो फिर आपका यहाँ पे मार्क्स जो है ऑटोमेटिक जो है ज़्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की एक्सपेक्टेड कटअप आप समझ गए होंगे। तो यही रहने वाला है, इसी के आसपास रहने वाला, दो चार नंबर इधर उधर आपका हो सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।